मैं Pankaj Kumar Gupta, assistant professor B Ed, Gandhi Mahavidyalaya Orai, आज के वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम Human Relations Theory में George Elton Mayo के योगदान का अध्ययन करेंगे। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले वीडियो में हमने ह्यूमन रिलेशन थ्योरी, इसका इंट्रोडक्शन और डेफिनेशंस का अध्ययन किया था। आगे आने वाले वीडियोज़ में हम चेस्टर आई बर्नार्ड और मेरी पार्कर फोलेट का ह्यूमन रिलेशन थ्योरी में योगदान का अध्ययन करेंगे। आज हम मानवीय संबंध सिद्धांत और George Elton Mayo का अध्ययन कर रहे हैं, अर्थात ह्यूमन रिलेशन थ्योरी में George Elton Mayo का योगदान। तो यदि देखा जाए तो इस विचारधारा के जो जन्मदाता हैं, फाउंडर हैं, वो George Elton Mayo ही माने जाते हैं। उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ मिलकर मानवीय संबंधों की दिशा में अनेक प्रयोग किए। ये प्रयोग वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी की शिकागो स्थित हॉथॉर्न संयंत्र में श्रमिकों पर 1924 से 1933 तक किए गए, फ्रॉम 1924 टू 1933। अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से ये प्रयोग चार भागों में विभक्त किए जा सकते हैं। पहला प्रयोग देखते हैं जिसको कहा गया है प्रकाश प्रयोग, इल्यूमिनेशन एक्सपेरिमेंट। ये परीक्षण महिला कर्मचारियों पर किए गए तथा इनका मूल उद्देश्य यह पता लगाना था कि प्रकाश का श्रमिकों की कार्यक्षमता एवं उत्पादकता पर क्या प्रभाव पड़ता है। परीक्षण के अंतर्गत श्रमिकों को दो समूहों में विभक्त किया गया। एक समूह के श्रमिकों को ऐसे स्थान पर रखा गया जहां प्रकाश की अच्छी व्यवस्था थी तथा दूसरे समूह के कार्यस्थल में प्रकाश की मात्रा में समय-समय पर परिवर्तन किया जाता रहा। इस प्रयोग में यह पाया गया कि दोनों समूहों की उत्पादकता बढ़ी। इस प्रयोग से यह स्पष्ट हो गया कि श्रमिकों की कार्यक्षमता और उत्पादकता दोनों पर ही प्रकाश का प्रभाव नगण्य है। इसलिए शोधकर्ताओं ने यह निष्कर्ष निकाला कि प्रकाश के अतिरिक्त कोई और भी तत्व है जो उत्पादन को प्रभावित करता है और वह घटक है मानवीय संबंध, ह्यूमन रिलेशन। तो ह्यूमन रिलेशन उन्होंने उस फैक्टर को बताया जिसके कारण उत्पादकता में वृद्धि हुई।
अगला प्रयोग है प्रसारण संयोजन जाँच कक्ष प्रयोग, relay assembly test room experiment. यह प्रयोग पूर्व की विसंगतियों को दूर करने के लिए किया गया था। इसका उद्देश्य उत्पादन पर थकान के प्रभाव का माप करना था, यानी उत्पादन पर थकान का क्या प्रभाव पड़ रहा है इसका अध्ययन करना इस परीक्षण का उद्देश्य था। इन परीक्षणों के लिए छः छः लड़कियों के दो दो समूह बनाए गए, छः छः लड़कियों के दो समूह बनाए गए और उन्हें पृथक कक्षों में टेलीफोन उपकरण जोड़ने का काम सौंपा गया। उनका काम क्या था? टेलीफोन उपकरण को जोड़ना था। ये लड़कियाँ कार्यकुशलता एवं अनुभव में औसत श्रेणी की थी, यानी जिनकी जो वर्क कैपेसिटी थी और एक्सपीरियंस था वो औसत था, न बहुत ज़्यादा अनुभवी थी और न ही जीरो अनुभव था। उनके कार्य की देखभाल के लिए एक सुपरवाइजर भी नियुक्त किया गया, जो काम के निरीक्षण के साथ-साथ कार्य वातावरण को सौहार्दपूर्ण भी बनाता था। चार से बारह सप्ताह की प्रयोग अवधि में विभिन्न परिवर्तन करते हुए प्रयोग प्रारंभ किए गए। प्राप्त परिणामों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया कि कार्य के भौतिक वातावरण का उत्पादकता पर किसी प्रभाव का प्रभाव पड़ना अनिश्चित है। दूसरे शब्दों में फिर भी उत्पादन कम या अधिक हो सकता है। उत्पादकता एवं कार्यदशाओं में किसी प्रकार का कोई सहसंबंध नहीं किया जा सकता। उत्पादन वृद्धि का प्रमुख कारण प्रबंधकों का सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार एवं कार्य के दौरान कर्मचारियों को दी गई स्वायत्तता तथा उच्च कर्मचारी मनोबल है। यानी जो प्रबंधक सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करेगा और स्वायत्तता देगा, कर्मचारी के जो मनोबल है उसको ऊँचा बनाए रखेगा, तो निश्चित रूप से अधिक कार्य होगा। अगला एक्सपेरिमेंट था बैंक कर्मचारी अवलोकन कक्ष प्रयोग, bank wiring observation room experiment. इस परीक्षण का उद्देश्य अनौपचारिक कार्य समूह का अवलोकनात्मक विश्लेषण करना था। यानी कोई अनौपचारिक कार्य समूह था, ऊपर के में दोनों थे वो औपचारिक कार्य समूह बनाए गए थे, औपचारिक ग्रुप बनाए गए थे, लेकिन ये अनौपचारिक समूहों का अवलोकनात्मक विश्लेषण करना था। इस प्रयोग के लिए चौदह कर्मचारियों का एक समूह बनाकर उन्हें एक पृथक कक्ष में काम करने को कहा गया। कार्य दशाओं को अपरिवर्तित रखा गया तथा कार्य की देखभाल के लिए पर्यवेक्षक रखे गए थे। इस प्रयोग का यह निष्कर्ष निकला कि अनौपचारिक समूह का मुख्य कार्य अपने सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित एवं नियमित करना होता है। इस प्रयोग से यह स्पष्ट किया कि वित्तीय अभिप्रेरणा इस प्रयोग ने यह स्पष्ट किया कि वित्तीय प्रेरणा तथा कार्य सुरक्षा के स्थान पर कर्मचारियों के साथ अनौपचारिक सामाजिक संबंध करने से अच्छे मानवीय संबंध की स्थापना होती है। अनौपचारिक सामाजिक संबंध अगर उनके साथ बना लेंगे तो उसके साथ ही आपकी जो मानवीय संबंध की स्थापना है वो अच्छी तरीके से हो सकती है। चौथा था इंटरव्यू कार्यक्रम, साक्षात्कार कार्यक्रम, इंटरव्यूइंग प्रोग्राम। इस कार्यक्रम में 1600 कर्मचारियों के बीस हजार साक्षात्कार लिए गए थे, जिनका उद्देश्य कंपनी की नीतियों, कार्यदशाओं, कार्य पद्धतियों, पर्यवेक्षण कार्य, वातावरण आदि के संबंध में कर्मचारियों की रुचि को जानना था। इस अध्ययन के ये निष्कर्ष निकले कि कर्मचारियों की आज़ादी से अपने विचार प्रकट करने का अवसर देने से उनकी मनोबल में वृद्धि होती है। यानी कर्मचारियों को आज़ादी से अपने विचार प्रकट करने का अवसर दिया जाए तो उनके मनोबल में वृद्धि होती है। कर्मचारी की मांगों पर संस्था के भीतर और बाहर दोनों प्रकार की पर्यावरणीय अनुभव का प्रभाव पड़ता है। यानी कर्मचारी अगर कोई मांग कर रहे हैं तो उसका संस्था के बाहर और संस्था के अंदर दोनों जगह इन्वायरमेंटल इफेक्ट पड़ेगा। अब मानवीय संबंध सिद्धांत की मुख्य तत्व, यानी जो मेयो ने दिया है, George Elton Mayo ने Human Relations Theory दी है, उसके मेन एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं अब देखते हैं। हाउथॉर्न प्रयोग से प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर, हाउथॉर्न प्रयोगों से प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर मेयो ने जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया वे मानवीय संबंधों के मुख्य तथ्यों के रूप में विकसित हुए। ये तत्व निम्नांकित हैं। पहला, मानवीय तत्व पर बल, एम्फेसिस ऑन ह्यूमन एलिमेंट्स। किसी भी उपक्रम के सदस्य केवल आर्थिक शक्ति नहीं है जिनका उद्देश्य मौद्रिक लाभ या प्रतिफल के लिए कार्य करना है। यानी जो भी सदस्य यहाँ पे कार्य कर रहे हैं उनका उद्देश्य केवल आर्थिक नहीं है जो केवल मौद्रिक लाभ के लिए कार्य कर रहे हों, जबकि वे इच्छाओं, भावनाओं और आवश्यकताओं से परिपूर्ण एक चेतनायुक्त प्राणी होते हैं। यानी वो केवल आर्थिक उद्देश्य के लिए काम नहीं करते, बल्कि वे अपनी इच्छाओं, भावनाओं और आवश्यकताओं, यानी उनकी भी भावनाएं हैं, उनकी भी इच्छाएं हैं, उनकी भी आवश्यकताएं हैं, उससे परिपूर्ण एक चेतनायुक्त प्राणी है। उनको एक मानव माना जाना चाहिए।
दूसरा है अनौपचारिक समूहों का महत्व। जो अनौपचारिक समूह का तीसरा प्रयोग था, उसमें ये दिखाया गया है कि इनफॉर्मल जो ग्रुप्स हैं उनका इम्पोर्टेंस है। इम्पोर्टेंस ऑफ इनफॉर्मल ग्रुप। कार्यस्थल पर एक साथ कार्य करते करते आपसी अंतःक्रियाओं और मेलजोल के कारण सदस्यों के बीच छोटे छोटे अनौपचारिक समूह बन जाते हैं, जो कि उनकी क्रियाओं, दृष्टिकोणों एवं व्यवहारों पर सामाजिक नियंत्रण रखते हैं। इन अनौपचारिक समूहों के स्वयं के कार्य मानदंड, कार्य प्रारूप, नियम, सिद्धांत व मान्यताएँ बन जाती हैं, जो समस्त कार्य वातावरण को प्रभावित करती हैं। जो भी अनौपचारिक समूह बन जाते हैं उनके मापदंड, कार्य प्रारूप, नियम, सिद्धांत भी मान्यताएँ बन जाए जाती हैं और सभी वातावरण को वो प्रभावित करती हैं। तीसरा, कार्य क्षमता पर मानवीय एवं सामाजिक तथ्यों का प्रभाव, effect of human and social elements on working capacity. यानी जो भी ह्यूमन और सोशल एलिमेंट्स हैं उनका वर्किंग कैपेसिटी पर प्रभाव पड़ता है। किसी भी उपक्रम के सदस्यों की कार्यक्षमता पर न केवल भौतिक वातावरण संबंधी घटकों का प्रभाव पड़ता है, बल्कि मानवीय व्यवहार संबंधी तत्व जैसे मनोबल, अभिवृत्ति, आपसी संबंध, सामाजिक संतुष्टि आदि का भी प्रभाव पड़ता है। अगला है सामाजिक व्यक्ति की अवधारणा, कंसेप्ट ऑफ सोशल मैन। इस विचारधारा के अनुसार सामाजिक व्यक्ति की मान्यताएँ निम्नलिखित हैं। पहला, व्यक्ति मूल रूप से अपनी सामाजिक आवश्यकताओं से प्रेरित होता है तथा समूह संबंधों के द्वारा अपने व्यक्तित्व एवं पहचान के बीच बोध को विकसित करता है। यह कार्य में सामाजिक संबंधों पर बल देता है और वह अपने समकक्ष समूह की सामाजिक शक्तियों के प्रति अधिक अनुक्रियाशील होता है। मान्यता, आत्मविश्वास व मनोबल पर बल, emphasis on recognition, self actualization and morale. तो मान्यता, आत्मविश्वास व मनोबल ये तीनों ही किसी उपक्रम के सदस्यों की उच्च मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएँ होती हैं, जिनकी संतुष्टि उचित अवसर को प्रदान करके की जानी चाहिए। यानी उचित अवसर यदि सभी लोगों को दिया जाए तो वो अपनी पहचान बना सकते हैं, उनमें आत्मविकास होता है और उनका मनोबल भी ऊंचा रहता है कि उनको भी अवसर प्रदान किया गया है। इससे उनकी मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएं हैं वो संतुष्ट होती हैं।
छठवां, मानव सहयोग, ह्यूमन कोलैबोरेशन। किसी उपक्रम में श्रेष्ठ कार्य संस्कृति बनाने हेतु तकनीकी कौशल के स्थान पर मानव सहयोग को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। यानी मानव एक दूसरे की सहायता करेगा तो दोनों लोगों का श्रेष्ठ विकास होगा। सातवां, शिकायतें संकेत मात्र हैं, कंप्लेंट आर ओनली सिम्पटम। किसी उपक्रम के सदस्यों की शिकायतें केवल तथ्यों का विवरण ही नहीं होती, वरन भी उनके अंदर छिपे हुए दुखों और असंतोष का द्योतक भी होती हैं। यानी कोई शिकायत करता है तो निश्चित रूप से उनके अंदर कुछ न कुछ दुख और असंतोष छिपा हुआ है, ये बताती हैं शिकायतें। अगली विशेषता है उदार पर्यवेक्षण प्रणाली, लिबरल सुपरवाइजरी स्टाइल। स्वतंत्र, उदार और सहानुभूतिपूर्ण पर्यवेक्षण प्रणाली सदस्यों को आर्थिक कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। जब सदस्यों को स्वतंत्रतापूर्वक विचार विमर्श करने, कार्य की विधि और आवश्यक पहलुओं का निर्धारण करने तथा कार्य एवं वातावरण नियंत्रण रखने की स्वतंत्रता होती है तो वे अधिक लगन और उत्साह से कार्य करते हैं। यानी लिबरल सुपरवाइजरी सिस्टम को रखा जाना चाहिए, निरीक्षण नहीं होना चाहिए, सुपरविजन होना चाहिए, वो भी कोलैबोरेटिव। नौवीं विशेषता, कार्य एक सामूहिक क्रिया है, work is a group activity, individual activity नहीं है कि एक कार्य को एक ही व्यक्ति कर लेगा, सब ग्रुप मिलकर किसी कार्य को करेंगे। किसी संगठन में कार्य व्यक्तिगत क्रिया नहीं है, वरन एक सामूहिक क्रिया है। सामूहिक रूप से कार्य करते हुए सदस्य न केवल संगठनात्मक बल्कि व्यक्तिगत लक्ष्यों को भी सरलता से प्राप्त करते हैं। तो संगठनात्मक लक्ष्य भी प्राप्त होते हैं और व्यक्तिगत लक्ष्य भी इससे प्राप्त होते हैं जब उसको एक सामूहिक क्रिया के रूप में माना जाता है। दसवां, भाग लेने योग्य प्रबंध व्यवस्था। दसवां, पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट। कोई भी संगठन सामाजिक संबंधों से निर्मित एक सामाजिक इकाई होता है। अतः किसी भी संगठन में निर्णय प्रक्रिया में केवल प्रशासक ही नहीं वरन उसमें काम करने वाले कर्मचारी भी होने चाहिए। जबकि जो साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी थी वह क्या कह रही थी, वह कहती थी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, उसका काम प्लानिंग करना होना चाहिए और जो कर्मचारीगण है उनका काम प्रशासकों के लिए गए निर्णय को इम्प्लीमेंट करना होना चाहिए। जबकि ह्यूमन रिलेशन थ्योरी कहती है कि प्रशासक और कर्मचारीगण दोनों को ही मैनेजमेंट में भाग लेना चाहिए, जिसको उन्होंने पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट की संज्ञा दी। जिस वीडियोज़ में हम लोगों ने हेनरी फ्यूल के चौदह सूत्र और एडमिनिस्ट्रेशन थ्योरी का अध्ययन किया था, उसमें हमने तीन क्वेश्चंस पूछे थे कि Educational Administration को प्रोसेस किसने मान रहा है, तो हेनरी फ्यूल इसका सही उत्तर है, जिसको दिया है अमित कौशल जी ने। इसके अलावा चौदह सूत्र किसने दिए हैं एडमिनिस्ट्रेशन के, इसका भी सही उत्तर था हेनरी फ्यूल। और तीसरा क्वेश्चन पूछा था कि हेनरी फ्यूल की पुस्तक का क्या नाम है, तो इस पुस्तक का नाम है जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट। ये तीनों ही उत्तर सही हैं, इसीलिए अमित कौशल जी का नाम इस वीडियो में शामिल किया गया है। आप लोग भी प्रश्नों के उत्तर देकर अपने नाम अगले वीडियोज में शामिल करवा सकते हैं। अब हम आपसे पूछते हैं आज के वीडियो से संबंधित प्रश्न। पहला प्रश्न, प्रशासन की मानव संबंध विचारधारा का जन्मदाता किसे माना जाता है? यानी जो एडमिनिस्ट्रेशन की ह्यूमन रिलेशन थ्योरी है उसका प्रोपाउंडर किसे माना जाता है? आज का दूसरा प्रश्न, जॉर्ज एल्टन मेयो ने वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी के शिकागो स्थित हाउथर्न संयंत्र में श्रमिकों पर कब से कब तक प्रयोग किए थे? आज का तीसरा प्रश्न, हाउथॉर्न इफेक्ट से आप क्या समझते हैं? What do you understand about Hawthorne effect? Hawthorne प्रभाव से आप क्या समझते हैं? जो भी सही प्रश्नों के उत्तर देगा उनके नाम अगले वीडियो में सम्मिलित किए जाएंगे, जैसा कि पिछले वीडियो में उत्तर देने वाले अमित कौशल जी के नाम को इस वीडियो में सम्मिलित किया गया है। यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर करिए, यदि कुछ कमी लगी हो तो कमेंट करिए, और यदि आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या शिक्षा शास्त्र से संबंधित आपको वीडियो देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। Thank you for watching.